हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए पटियाला सलवार लेकर आए हैं। इसके लिए हमने सवा दो मीटर फैब्रिक ली है। सबसे पहले हम आपको इसमें से बेल्ट की कटिंग करना बताएँगे। तो बेल्ट के लिए हमें फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है अर्ज़ की तरफ़ से, और यहाँ पे हमने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है और अब हम लेंथ ले रहे हैं। लेंथ हम बेल्ट की रखेंगे एट इंच और बेल्ट सिल के तैयार हमारी सिक्स इंच की होगी। तो यहाँ पे हमें एट इंच पे मार्क करना है। ऐसे ही आप पूरी फैब्रिक में मार्क कर लें। तो बेल्ट की लेंथ एट इंच ली है, सिल के तैयार सिक्स इंच की होगी। तो टू इंच फैब्रिक हमने यहाँ पे फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड की है। अब आप इसे कट कर लें। तो यहाँ पे हमने बेल्ट की कटिंग कर ली है। अब हम आपको बेल्ट का मेज़रमेंट बताएँगे। बेल्ट की जो चौड़ाई है वो कमर के अकॉर्डिंग लेते हैं। तो हमने फैब्रिक एक बार फोल्ड की है। वन साइड की तरफ़ हमें इंची टेप को रखना है। पहले आप फिक्स मार्क करें। कमर साइज़ है ट्वेंटी एट इंच, तो उसका हाफ हुआ फोर्टीन इंच क्योंकि फैब्रिक फोल्ड है। तो पहले आप फिक्स मार्क कर लें जो भी कमर हो, क्योंकि हम हाफ इसलिए ले रहे हैं, फैब्रिक फोल्ड है। और इसके बाद सेवन से एट इंच फैब्रिक हम फोल्ड बेल्ट में और ऐड करते हैं। आप इसी तरह से हर साइज़ की बेल्ट की कटिंग कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमने बेल्ट की कटिंग कर ली है। अब हमें फैब्रिक को लेना है और इस फैब्रिक को हमने अर्ज की तरफ़ से एक बार फोल्ड किया हुआ है और इसके बाद हम इसे दोबारा से फोल्ड करेंगे। दोबारा से हमें इसे मोहरी के अकॉर्डिंग फोल्ड करना है। तो फैब्रिक हमारी फुल लेयर में फोल्ड है, देख लीजिए आप। और मोहरी हम सिक्स इंच की तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक फुल लेयर में seven and half inch fold की है। डेढ़ इंच फैब्रिक यहाँ पे हमने मार्जिन के लिए ऐड की है। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक की तरफ़ हमने लाइन ड्रॉ की है। तो सिक्स इंच की मोहरी, one and half inch fabric हमने अधिक ऐड की है इसमें। अब हम लेंथ ले रहे हैं। सिक्स इंच की हमारी बेल्ट तैयार होगी और ये पीस हम सिल के तैयार करेंगे फोर थर्टी फोर इंच के। तो यहाँ पे हम लेंथ ले रहे हैं थर्टी फाइव इंच। एक इंच फैब्रिक हम सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने थर्टी फाइव इंच पे एक मार्क किया है और लाइन ड्रॉ की है। इसके बाद अब हमें इसकी कटिंग करनी है। हम आपको एक बार फिर से बता रहे हैं कि जैसे कि हमारी बेल्ट सिल के तैयार होगी सिक्स इंच की। अब जितनी भी लेंथ की आप सलवार बनाना चाहती हैं तो आप उतनी ही मार्क कर सकती हैं। मैं ये पीस थर्टी फोर इंच के तैयार करूँगी तो मैंने लेंथ इसकी थर्टी फाइव इंच ली है। यदि आप सलवार की लेंथ कम रखना चाहती हैं तो पार्ट्स की लेंथ आप कम कर लें और इसमें कुछ भी नहीं करना है। तो अब हम कटिंग कर रहे हैं। पहले हमने इसे साइड से कट किया है, अब आप इसे इधर की तरफ़ से कट कर लें। तो यहाँ पे हमने इसे कट कर लिया है और जो बची हुई फैब्रिक है आप इसे मोहरी के लिए भी यूज में ले सकती है और बेल्ट में यदि फैब्रिक कम है तो वहाँ भी आप इसे ऐड कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमने ये टू पार्ट्स कट कर लिए हैं।
फ्रेंड्स, हम आपको फिर से बता रहे हैं, यदि आप सलवार की लेंथ कम रखना चाहती हैं तो फैब्रिक की लेंथ आप कम कर लें। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है, अब हम कली कट कर रहे हैं। तो फैब्रिक को हमने चौड़ाई में फोल्ड किया है, अर्ज़ की तरफ़ से हम लेंथ रखेंगे। तो यहाँ पे हम लेंथ भी पार्ट्स के अकॉर्डिंग रखेंगे, थर्टी फाइव इंच। तो यहाँ पे हम थर्टी फाइव इंच पे मार्क करेंगे।
यहाँ अब दूसरी तरफ़ से हमें लेंथ इधर की तरफ़ से लेनी है। पहले हमने इधर की तरफ़ से लेंथ ली थी, अब दूसरी बार में हम दूसरी तरफ़ से लेंथ रखेंगे इधर की तरफ़ से। तो यहाँ पे भी हमें थर्टी फाइव इंच पे मार्क करना है और अब हम ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। जो लाइन लेंथ पे हमने मार्क किए हैं, अब हमें ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है और अब आप इसे कट कर लें। तो यहाँ पे पहले हम इसे साइड से कट करेंगे। पहले हमें फैब्रिक के टू पीस करने हैं, तो आप इसे साइड से कट कर लें। फिर जो हमने तिरछी लाइन ड्रॉ की है आप इसे कट कर लें। तो यहाँ पे हमने ये फोर कली कट कर ली हैं, दोनों तरफ़ की दो दो कली हैं। तो फोर कली हमें एक साथ रखनी है, ऐसे आप रख लें। और अब हम आपको आसन का मेज़रमेंट बताएँगे। सिक्स इंच का बेल्ट में आसन सिल के तैयार होगा और यहाँ पे हम आसन की लेंथ नाइन इंच रखेंगे। ये आसन हम एट इंच का सिल के तैयार करेंगे।
नाइन इंच हमने आसन की लेंथ ली है और लाइन ड्रॉ की है। और यदि आप हैवी साइज़ की सलवार बनाएँ तो आसन की लेंथ यहाँ पे आप अधिक रखें। और अब हम आसन कट कर रहे हैं। यहाँ पे हमने आसन की कटिंग कर ली है और सलवार की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको इसे रख के दिखा रहे हैं। यदि फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।